प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। बच्चों, आज हम सातवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय तेरह, गति एवं समय के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, सबसे पहले हम यह देखते हैं कि हम पहले क्या सीख चुके हैं। सरल रेखीय गति क्या होती है? वृत्ताकार गति के कोई दो उदाहरण सोचिए। आवर्ती गति से आप क्या समझते हैं? क्या सभी वस्तुएँ एक समान गति करती हैं? यह सब हम पढ़ चुके हैं। तो बच्चों, अब हम यह देखते हैं कि आज इस अध्याय में हम क्या सीखेंगे। मंद अथवा तीव्र गति, चाल, समय की माप, चाल मापना, दूरी, समय, ग्राफ। तो सबसे पहले शुरू करते हैं मंद अथवा तीव्र गति के साथ। हम जानते हैं कि कुछ वाहन अन्य वाहनों की तुलना में अधिक तीव्र गति से चलते हैं। एक ही वाहन विभिन्न समयों पर तीव्र अथवा मंद गति करता है। सरल रेखीय पथ के अनुदिश गति करने वाली वस्तुओं द्वारा किसी निश्चित समय में, या हम कह सकते हैं किसी दिए गए समय में तय की गई दूरी यह बताती है कि वह वाहन धीमी गति कर रहा है अथवा तीव्र। अब हम देखते हैं चाल किसे कहते हैं। बच्चों, आज हम चाल और उसे मापने की विधियों के बारे में जानेंगे। जैसे कि आप सबको पता ही है, यदि किसी वस्तु की स्थिति उसके आसपास रखी हुई वस्तुओं के अनुसार दिए गए समय में परिवर्तित होती है तो वह वस्तु गतिशील मानी जाती है। परंतु यदि यह स्थिति परिवर्तित नहीं होती है तो वह वस्तु स्थिर मानी जाती है।
तो बच्चों, कुछ वस्तुएँ तीव्र गति करती हैं और कुछ वस्तुएँ मंद गति करती हैं। लेकिन हम यह किस प्रकार पता कर सकते हैं? आओ, आज हम इसके बारे में जानें। किसी दिए गए समय में तय की गई दूरी से हम यह पता कर सकते हैं कि उस वस्तु की गति मंद है या तीव्र। जैसे कि इस चित्र में दिखाया गया है कि किसी दिए गए समय में एक बड़े व्यक्ति ने पॉइंट ए से पॉइंट सी तक की दूरी तय करी। यद्यपि एक छोटे बच्चे ने उसी समय में पॉइंट ए से पॉइंट बी तक की दूरी तय करी। इसका अर्थ है कि यह बच्चा बड़े व्यक्ति से मंद गति की चाल में चला। इस उदाहरण में हमने समय एक समान लिया था, लेकिन गति मापने के लिए एक और तरीका भी है, जिसमें हम दूरी एक समान रखेंगे। जैसे कि बच्चों, हमारे स्कूल के खेलों में जब दौड़ प्रतियोगिता होती है तो उसमें एक ही प्रारंभिक बिंदु स्टार्टिंग पॉइंट होता है और एक ही अंतिम बिंदु होता है, अर्थात एंड पॉइंट होता है। अर्थात हम दूरी को फिक्स कर देते हैं, जैसे 100 मीटर की रेस या 200 मीटर की रेस। प्रत्येक बच्चा एक ही समय पर दौड़ शुरू करता है, लेकिन जो बच्चा अंतिम बिंदु पर सबसे पहले पहुँच जाता है, वह जीत जाता है। इसका अर्थ है कि उसकी चाल सबसे तीव्र थी। इसलिए बच्चों, चाल मापने के लिए हमें समय और दूरी दोनों का अध्ययन करना अनिवार्य है। इसलिए चाल को मापने के लिए हम जिस सूत्र का उपयोग करते हैं, वह है चाल बराबर तय की गई दूरी बटा लिया गया समय। अर्थात आपके द्वारा तय की गई दूरी को अगर हम समय या कुल समय के साथ डिवाइड कर दें तो हमें चाल का पता चलता है।
इस प्रकार हम प्रत्येक गति कर रही वस्तु की चाल माप सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि विज्ञान विषय में प्रत्येक भौतिक राशि को मापने के लिए किसी मात्रक की आवश्यकता होती है। इसीलिए अगर हमने चाल के बारे में पढ़ा है तो चाल के मात्रक के बारे में भी जानेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि तय की गई दूरी को मीटर या किलोमीटर्स में नापते हैं। अगर दूरियाँ कम हैं तो उन्हें हम मीटर में नाप सकते हैं और लंबी दूरियों को हम किलोमीटर्स में नापते हैं। ठीक इसी तरह जब हम समय की बात करते हैं तो समय को हम सेकंड या घंटों में नापते हैं, मिनट्स में भी नापते हैं। इसलिए बच्चों, जब हम चाल का मात्रक बनाते हैं तो चाल का सूत्र है तय की गई दूरी बटा समय। दूरी का मात्रक है मीटर और समय का मात्रक हुआ सेकंड। तो चाल का मात्रक हुआ मीटर प्रति सेकंड। लंबी दूरी के लिए हम चाल के मात्रक को किलोमीटर प्रति घंटे में भी नाप सकते हैं। आप सभी ने ही वाहनों में स्कूटर, कार आदि में चाल मापने वाले यंत्र को देखा होगा। इसे हम चाल मापी या स्पीडोमीटर कहते हैं। इससे हम चाल सीधे ही किलोमीटर प्रति घंटा में ज्ञात करते हैं। अर्थात इससे यह पता चलता है कि आपके वाहन ने एक घंटे में कितनी दूरी तय करी। तो बच्चों, इसी प्रकार यदि हमें किसी वस्तु की चाल अथवा दूरी पता है तो उस दूरी को तय करने के लिए लगे हुए समय को भी हम पता कर सकते हैं। तो समय पता करने के लिए सूत्र होगा समय बराबर दूरी बटा चाल।
ठीक इसी प्रकार यदि हमें समय और चाल के बारे में पता है तो हम किसी निश्चित वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी भी पता कर सकते हैं। तय की गई दूरी के लिए सूत्र होगा दूरी बराबर चाल गुणा लिया गया समय। तो बच्चों, इस प्रकार हम विभिन्न सूत्रों से चाल, समय और दूरी के बारे में पता कर सकते हैं। समय की माप। बच्चों, जैसे हम दूरी को किलोमीटर्स, मीटर्स, सेंटीमीटर्स और मिलीमीटर्स में नाप सकते हैं, ठीक इसी तरह हम समय को भी वर्ष, मास यानी कि महीने, दिन, घंटे, मिनट और सेकंड्स में माप सकते हैं। इससे बड़ी माप के लिए हम सेंचुरी जो 100 वर्षों की होती है या मिलेनियम जो हजार वर्ष के बराबर होता है उपयोग में ला सकते हैं। लेकिन यह सब समय की बड़ी इकाइयाँ हैं। बच्चों, क्या आपने कभी सोचा है पुराने समय में जब घड़ियाँ नहीं थीं तो समय को किस प्रकार मापा जाता था? जी हाँ, प्रकृति में होने वाली घटनाओं के अनुसार समय का अनुमान लगाया जाता था। छाया को देखकर भी समय के बारे में पता किया जाता था। एक सूर्य उदय से अगले सूर्योदय के बीच के समय को एक दिन माना जाता था। ठीक इसी प्रकार एक माह को एक अमावस्या से अगली अमावस्या के बीच का समय माना गया था। एक वर्ष के लिए उस समय को नियत किया गया जितने समय में पृथ्वी सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करती है। लेकिन बच्चों, अक्सर हमें एक दिन से भी काफी छोटे समय अंतराल को मापने की आवश्यकता पड़ती है।
समय की सबसे छोटी इकाई सेकंड है, लेकिन वर्तमान में इस्तेमाल की जाने वाली घड़ियों से पहले लोग पानी वाली घड़ी, रेत घड़ी, मोमबत्ती घड़ी या धूप घड़ी, जिसे हम सन डायल भी कहते हैं, का उपयोग करते थे। वर्तमान समय में उपयोग की जाने वाली घड़ियों में हम सेकंड को अच्छी तरह से माप सकते हैं। इसकी खोज एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक गैलीलियो गैलीली ने की थी। इसको बताने के लिए उन्होंने एक सरल लोलक की आवर्ती गति का इस्तेमाल किया था। गैलीलियो ने खोज की कि एक लोलक एक दोलन पूरा करने के लिए जितना समय लेता है, वह लगभग स्थिर होता है। इसलिए गैलीलियो ने घड़ी में समय की सुइयों को लोलक के साथ जोड़ा, जो नियत या निर्धारित समय के बाद अपनी स्थिति परिवर्तित करती थी। अतः बच्चों, इस प्रकार हमने छोटी से छोटी इकाई को भी घड़ियों के द्वारा मापना शुरू किया। लोलक का आवर्तकाल। लोलक का आवर्तकाल पढ़ने से पहले हम देखते हैं कि लोलक होता क्या है। सरल लोलक धातु के छोटे गोले अथवा किसी पत्थर के टुकड़े को किसी दृढ़ स्टैंड से धागे के द्वारा निलंबित करके बनाया जा सकता है। धातु के गोले को लोलक का गोलक कहते हैं। लोलक के गोले को जब धीरे से एक ओर ले जाकर मुक्त किया जाता है तो यह इधर-उधर गति करना आरंभ करता है। सरल लोलक की यह गति आवर्ती या दोलन गति का उदाहरण है।
तो सरल लोलक का आवर्तकाल क्या होता है? किसी सरल लोलक को एक दोलन को पूरा करने में जितना समय लगता है, उसे सरल लोलक का आवर्तकाल कहा जाता है। आइए बच्चों, अब हम पढ़ते हैं दूरी समय ग्राफ। बच्चों, दूरी समय ग्राफ जानने से पहले हम यह जानें कि ग्राफ किसे कहते हैं। एक भौतिक मात्रा के बदलने से दूसरी भौतिक मात्रा पर होने वाले प्रभाव को चित्र रूप में दर्शाने को ग्राफ कहा जाता है। ग्राफ विभिन्न प्रकार के रूप में होते हैं, जैसे कि स्तंभ ग्राफ, रेखा ग्राफ और वृत्तारेख। यह तीनों ही किस्में एक दूसरे से बहुत भिन्न होती हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, स्तंभ ग्राफ में किसी भी भौतिक मात्रा के संख्यात्मक माप को स्तंभ के रूप में दर्शाया गया है। वृत्तारेख या पाई चित्र एक ग्राफीय निरूपण का अन्य तरीका है। इसमें एक वृत्ताकार चित्र होता है जो कि विभिन्न भागों में बटा होता है। प्रत्येक भाग किसी भौतिक मात्रा के भिन्न-भिन्न संख्यात्मक मापों को दर्शाता है। रेखा ग्राफ, इसमें हम संख्यात्मक माप को रेखा के रूप में दर्शाते हैं। आइए अब हम इस रेखा ग्राफ के बारे में चर्चा करते हैं। इसको बनाने के लिए हमें कोई दो भौतिक राशियों की आवश्यकता होगी, जैसे कि हम अलग-अलग समय पर किसी कार के द्वारा तय की गई दूरियों को नोट करेंगे। मान लीजिए पांच मिनट में एक कार ने दो किलोमीटर दूरी तय करी। अगले पांच मिनट यानी कि दस मिनट में उसी कार ने चार किलोमीटर दूरी तय करी। इसी प्रकार बच्चों पंद्रह और बीस मिनट पर भी कार के द्वारा तय की गई दूरी को हम नोट करेंगे, जो है छह किलोमीटर और आठ किलोमीटर।
यह संख्याएँ वास्तव में यह बता रही हैं कि कार गतिशील है। अब हम इन संख्याओं का एक रेखा ग्राफ बनाएँगे। इसके लिए हमने किसी कार की गति दर्शाती हुई एक सारणी बनाई है। सारणी में एक तरफ़ समय और दूसरी तरफ़ कार के द्वारा तय की गई दूरी ली है। पाँच मिनट पर दो किलोमीटर दूरी, दस मिनट पर चार किलोमीटर, पंद्रह मिनट पर छह किलोमीटर और बीस मिनट पर आठ किलोमीटर। तो बच्चों, अब हमारे पास दो चर संख्याएँ हैं। पहली समय और दूसरी दूरी। ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले इन संख्याओं को दर्शाने के लिए दो लंबवत रेखाएँ खींचें। इन रेखाओं में क्षैतिज रेखा x अक्ष है और ऊर्ध्वाधर रेखा y अक्ष है। यह दोनों रेखाएँ जिस बिंदु पर एक दूसरे को काटती हैं, उसे मूल बिंदु कहते हैं। मूल बिंदु दोनों भौतिक मात्राओं का ज़ीरो मान दर्शाता है। हमारी माप हम मूल बिंदु से ही प्रारंभ करेंगे। Y अक्ष पर हम दूरी के लिए माप लिखेंगे और x अक्ष पर हम समय की माप लिखेंगे। अर्थात x अक्ष पर समय लिया जाएगा और y अक्ष पर दूरी ली जाएगी। ग्राफ पेपर पर दी गई गहरे रंग की रेखाओं पर समय और दूरी का चुना हुआ पैमाना दर्शाएँगे। कार की गति के लिए पैमाना इस प्रकार से हो सकता है। समय एक मिनट बराबर एक सेंटीमीटर और दूरी के लिए एक किलोमीटर बराबर एक सेंटीमीटर। अब पाँच मिनट के माप पर ऊपर की ओर जाकर y अक्ष से दो किलोमीटर के सामने एक बिंदु लगाएँगे। इसी प्रकार 10 मिनट से ऊपर की ओर जाकर y अक्ष पर लिखे गए चार किलोमीटर के सामने बिंदु लगाएँगे। इसी प्रकार सभी संख्याओं पर बिंदु लगाकर हमारे पास चार बिंदु तैयार हो जाएँगे।
इन सभी बिंदुओं को आपस में मिलाकर मूल बिंदु के साथ मिलाया जाएगा। इस तरह हमारे पास ग्राफ तैयार होगा, जो कि एक सीधी रेखा के रूप में है, जो समय अक्ष की तरफ़ झुकी हुई है। तो बच्चों, इस प्रकार हमारा समय दूरी ग्राफ तैयार हो गया है। हम समय दूरी ग्राफ से कार की चाल भी पता कर सकते हैं। तो बच्चों, अब हम करते हैं इस पाठ की दोहराई। एकांक समय में किसी वस्तु के द्वारा चली गई दूरी को उसकी चाल कहते हैं। चाल का मात्रक मीटर प्रति सेकंड है। प्राचीन समय में समय की माप के लिए पानी वाली घड़ी, रेत घड़ी, मोमबत्ती वाली घड़ी या धूप घड़ी का भी उपयोग किया जाता था। घड़ी की बुनियादी खोज गैलीलियो ने की थी। आवर्ती घटनाओं का उपयोग समय मापने में किया जाता है। लोलक की आवर्ती गति का उपयोग घड़ियों को बनाने में होता है। नियत चाल से गति करने वाली वस्तु का दूरी समय ग्राफ एक सरल रेखा होता है। आइए बच्चों, अब हम मिलान करते हैं। सिलाई मशीन की सुई की गति, पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर गति और नियत या किसी निर्धारित पुल पर रेलगाड़ी की गति। ये किस प्रकार की गतियाँ हैं? तो सिलाई मशीन की सुई की गति है आवर्ती गति या दोलन गति। पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर की गति वृत्ताकार गति है और नियत या किसी निर्धारित पुल पर रेलगाड़ी की गति सरल रेखीय गति है। चलिए बच्चों, अब कुछ प्रश्न देखते हैं और मुझे उम्मीद है आपको इनके उत्तर आते होंगे। पहला प्रश्न, निम्नलिखित के मात्रक बताइए। दूरी, समय और चाल।
जी हाँ, दूरी के मात्रक मीटर, सेंटीमीटर या किलोमीटर हो सकते हैं। समय को हम सेकंड या मिनट या घंटों में नाप सकते हैं। चाल का मात्रक मीटर प्रति सेकंड या किलोमीटर प्रति घंटा है। दूसरा प्रश्न, एक चलती हुई कार की भिन्न भिन्न समय पर तय की गई दूरी निम्नलिखित अनुसार है। मान लीजिए कार सुबह आठ बजे चलना शुरू करती है, तो हमारी सारणी में एक तरफ़ समय और दूसरी तरफ़ दूरी है। समय को हम घंटे में नाप रहे हैं और दूरी को किलोमीटर्स में। साढ़े आठ बजे किलोमीटर्स हुए या कार द्वारा तय की गई दूरी हुई 20 किलोमीटर, 9 बजे 40 किलोमीटर, साढ़े नौ बजे 60 किलोमीटर और 10 बजे 80 किलोमीटर। तो बच्चों, इस दी गई सारणी के द्वारा समय दूरी ग्राफ बनाइए। आप सभी अपनी-अपनी कॉपियों में इसे बनाने की कोशिश कीजिए। वैसे ये किस प्रकार बनेगा ये हम आपको दिखा रहे हैं। समय दूरी ग्राफ एक सीधी रेखा के रूप में नजर आ रहा है। आप सभी इसे बनाने की कोशिश करिए। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा यह अध्याय समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आप सभी को यह अच्छी तरह समझ आया होगा। बच्चों, आप तंदुरुस्त रहिए, पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। जल्दी ही मिलते हैं एक नए अध्याय के साथ। धन्यवाद।